हेलो एवरीवन, तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं D and L configuration, या फिर इसे आप कह सकते हैं D and L nomenclature. हाँ, तो इससे पहले हम हमने कुछ पहले भी वीडियो में बात कर ली है आर एस nomenclature की। उसमें आप एक चीज़ इंक्लूड कर लीजिए कि ये इसकी डिस्कवरी 1956 में हुई थी, और जब इसकी डिस्कवरी नहीं हुई थी उससे पहले हम लोग DL configuration का या फिर DL nomenclature का हम लोग यूज़ करते थे। और इसकी डिस्कवरी नाइनटीन 1906 में रोजेनॉफ ने की इसकी डिस्कवरी। 1906 रोजेनॉफ साइंटिस्ट हैं, इन्होंने इसकी डिस्कवरी की। और आर एस nomenclature में हम किसकी नंबरिंग, किसकी, किसका nomenclature करते थे, जो हमारा उसमें ढूंढते थे हम कायरल कार्बन, और उसकी उसका हम nomenclature करते थे। इसको हमने पिछली वीडियो में पढ़ रखा है, वैसे ही हम इसमें भी करेंगे। हालांकि इसकी डिस्कवरी पहले हुई थी, पहले हम इसका nomenclature करते थे, फिर बाद में इसको मॉडिफाई करके आर एस में, आर एस वाला जब से आया तब हम आर एस nomenclature करते हैं। लेकिन DL भी हम हमें पढ़ना है तो हम पढ़ लेते हैं। तो DL के लिए DL nomenclature करने के लिए भी हमें कायरल कार्बन की ज़रूरत पड़ेगी। यहाँ पर जितने भी एग्जांपल मैंने लिखे हुए हैं सब के सब अभी कायरल कार्बन हैं। हाँ, तो DL nomenclature करने के लिए कुछ कंडीशंस हैं। तो कंडीशन है, क्या कंडीशन है वो मैंने लिखी है। जो यहाँ पर लिखा हुआ है सी एच ओ वो टॉप पर होगा हमेशा, और C H two O H जो होगा वो हमेशा बॉटम पर होना चाहिए, और ओ एच जो है वो राइट साइड में होगा तो हम लिखेंगे डी, कैपिटल डी, और ओ एच अगर हमारा लेफ्ट साइड में है तो हम लिखेंगे एल। यही हो जाएगा हमारा D and L, यही हमारा DL nomenclature, या फिर इसे आप कहते कहिए कॉन्फ़िगरेशन। हाँ, तो देखते हैं सबसे पहला एग्जांपल जो जिसका हम nomenclature करने वाले हैं, जिसका पहले किया गया था वो था ग्लिसरल्डिहाइड। सबसे पहले इसी का DL किया गया था। इसमें देखना है हमें सी एच ओ टॉप पर है, ये ठीक, C H two O H नीचे है, ये भी ठीक, और ओ एच अगर राइट साइड में है तो उसके लिए हम इसका nomenclature करते हैं डी। तो इसके हम इसका हम nomenclature क्या करेंगे, ये हो जाएगा हमारा डी, और इसका नाम है ग्लिसरल्डिहाइड, तो हम इसको लिखेंगे डी ग्लिसरल्डिहाइड। और इसमें हमारा O H C H O top पर है, इसमें C H two O H bottom पर है तो बॉटम पर, और ओ एच अगर हमारा लेफ्ट साइड में होता है, ओ एच लेफ्ट साइड में, तो इसके लिए हम लिखते हैं एल, ये तो पिछला हो गया ना, एल ग्लिसरल्डिहाइड पूरा आप लिख लेंगे यहाँ पर।
हाँ, अब अगर हमारा ये वाला एग्जांपल देखें हम, तो इसमें अगर ये वाला कार्बन देखेंगे तो कायरल, सब कायरल है इसमें, इसमें भी कायरल कार्बन कायरल है। तो इसमें OH देखेंगे, ये राइट साइड में है, H लेफ्ट साइड में है, तो इसको हम नंबरिंग क्या करेंगे, मतलब इसका नाम क्या करेंगे, OH राइट साइड में होता है तो D, इसके लिए हम D लिख सकते हैं क्या? अभी नहीं, अभी देखेंगे हम CHO देखें, CHO ये CHO अभी नीचे की साइड है, जब हम इसको रोटेट कर देंगे, इसको अब हम रोटेट करके इसको टॉप पर ले जाएंगे, इसको टॉप पर ले जाएंगे तो क्यों, क्योंकि हमारा CHO हमेशा टॉप पर होना चाहिए। जब इसको हम रोटेट करेंगे तो ये टॉप पर ले जाएंगे तो ये वाला CHO ऊपर आ जाएगा, यानी CHO ऊपर, और ये CH2 नीचे की साइड आ जाएगा, यानी CH2 नीचे, और यानी कि सबकी पोजीशन अपोजिट हो जाएगी। OH इधर आ जाएगा लेफ्ट साइड में और H उस साइड में चला जाएगा, यानी कि ये वाला मॉलिक्यूल जब आप इसको रोटेट करेंगे 180 डिग्री तो आपको ये वाला मिल जाएगा। इसका nomenclature अभी हो जाएगा, CHO top पर है, OH लेफ्ट साइड में है और ये इसकी प्रॉपर पोजीशन है, तो इसका कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगा L। अब बढ़ते हैं हम कुछ अगले एग्जाम्पल की तरफ। ये तो हमारा था फिशर प्रोजेक्शन में और CHO top पर या बॉटम पर हो जाता था। अब हम अगर हमारा फ्लाइंग वेज में दिया हो तब हम उसे कैसे करेंगे, तब इसका nomenclature हमें कैसे करना है। इसके लिए आप ज़्यादा झंझट में ना पड़ें, इस मैंने एक वीडियो बना रखी है कन्वर्जन ऑफ फिशर से फ्लाइंग, फ्लाइंग से फिशर, वो वीडियो आप उस वीडियो का लिंक आपको आई बटन में मिल जाएगा, आप वहाँ से चेक कर करके उसे पहले देख लेंगे कन्वर्जन, फिर उसके बाद देखेंगे इसे। तो आप इसको पहले कन्वर्ट कर लेंगे फिशर में। ये हमारा फिशर प्रोजेक्शन, और उसमें आप देखेंगे तो मैंने उसमें कन्वर्जन बताया हुआ है। मैं इसमें देखिए कैसे कन्वर्ट करते हैं। H हमारा यहाँ पर आ जाएगा और OH हमारा पीछे जाएगा और CHO ऊपर है तो ऊपर रहेगा और CH2OH यहाँ पर आ जाएगा। इस तरह हम इसे फिशर में कन्वर्ट कर लेंगे। तो देखेंगे CHO top पर है, CH2OH bottom पर है और OH हमारा राइट साइड में है, तो राइट साइड के लिए हम लिखते हैं D, ये हो जाएगा हमारा D configuration. तो इसका ना अगर हमारा कोई भी फ्लाइंग वेज में दिया हो तो उसे हम फिशर में कन्वर्ट कर लेंगे, फिर उसके बाद इजीली हम उसका nomenclature कर सकते हैं। हाँ, तो अभी तक हम बात कर रहे थे अगर किसी भी मॉलिक्यूल में एक कायरल कार्बन प्रेजेंट हो तो, लेकिन अब हमारे पास दो दो कायरल सेंटर हैं, अब क्या अब क्या होगा? हाँ, तो अब करते हैं हम, अगर हमें इसमें IUPAC के थ्रू नंबरिंग करनी हो IUPAC nomenclature में, तो हम नंबरिंग कहाँ से स्टार्ट करते हैं? नंबरिंग हमारी CHO से स्टार्ट होती है। ये हो जाएगी वन, ये हो जाएगी थ्री, टू, ये हो जाएगी थ्री, फिर ये हो जाएगा फोर। हमें यहाँ तक नहीं आना है, हमें जो लास्ट वाला कायरल कार्बन मिलेगा हायर, जो हमारा ये वाला देखिए जो हमारा हायर प्रायोरिटी में कायरल कार्बन होगा उसको हम उसको उस कार्बन को सिर्फ हम देखेंगे। अब ये वाला कार, कार्बन है हमारा, तो इसको अब हमें देखना है। तो ये इस कायरल कार्बन के अगर OH राइट साइड में होगा तो इसके लिए हम नंबरिंग करेंगे D। इसमें OH अगर राइट साइड में तो इसके लिए नंबरिंग हो जाएगी टू D, ये हो जाएगा दो कायरल सेंटर के लिए। अब इसमें अगर हम देखें, ये कायरल सेंटर है हमारा और एक कायरल सेंटर ये है, तो इसमें अगर हमें नंबरिंग करनी हो, मतलब नंबरिंग तो हमारी यहीं से स्टार्ट होगी और यहीं तक आएगी, तो ये वाला कायरल कार्बन जो है वो उसमें OH लेफ्ट साइड में है, तो इसकी क्या हो जाएगी, इसका nomenclature हो जाएगा L, क्योंकि OH इसके लेफ्ट साइड में है तो इसके लिए हो जाएगा L। हम्म तो इस, इससे पहले पिछली वीडियो में मैंने बताया था इरिथ्रो एंड थ्रियो, तो इसमें आप इरिथ्रो एंड थ्रियो लगा सकते हैं। ये देखिए दोनों सेम साइड है, दो एडजेसेंट कायरल कार्बन के दोनों सेम साइड है, तो इसे आप लिख सकते हैं डी इरिथ्रो। यहाँ पे आप इसके nomenclature में इसको लिख सकते हैं डी इरिथ्रो और इसको लिख सकते हैं एल, ये भी देखिए इधर सेम साइड है ना, इसे भी लिख सकते हैं एल इरिथ्रो। अब बढ़ते हैं हमारा पांचवा एग्जाम्पल, ये वाला भी हमारा कायरल है। हाँ, तो अब हमें इस कार्बन को देखना है, ये आप अब जान चुके हैं कि अब हमें निचले वाले कार्बन को ही देखना है। तो OH हमारा राइट साइड में, तो इसके लिए हमारा हो जाएगा nomenclature D। अब अगर हमारे कार्बन, जैसे कि अभी तक मैं दो कार्बन लेकर चला था, अब यहाँ पर तीन कार्बन आ गए हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आप इस तरह से नंबरिंग करके जो यहाँ पर आपको सबसे ज़्यादा नंबरिंग वाला मिलेगा आप उस पर पहुँचेंगे, वन टू थ्री फोर। अब इस फोर वाले नंबरिंग को आप देखेंगे, फोर नंबरिंग वाला कायरल सेंटर जो है, इस इस कायरल सेंटर से जो अटैच्ड OH होगा, अगर वो राइट साइड में है, ये राइट साइड में है, तो इसके लिए हो जाएगा आपका कॉन्फ़िगरेशन D, D configuration आप यहाँ पे लिख लेंगे। अगर ये हमारा लेफ्ट साइड में होता, यहाँ पर आप एक और एग्जांपल नीचे लिख सकते हैं, इसको लेफ्ट में करके एच को उधर कर देंगे तो उसके लिए हो जाएगा हमारा एल। हाँ, अब बढ़ते हैं कुछ हम अपने अगले एग्जाम्पल की तरफ, सातवां। अब जैसे कि देखिए इसमें और भी कायरल सेंटर और भी मैंने बढ़ा दिए हैं। वैसे इसका स्ट्रक्चर का नाम क्या है, ये स्ट्रक्चर हमारा ग्लूकोज का है। इस पर आप नंबरिंग करते हुए आएंगे वन टू थ्री फोर फाइव, तो फाइव वाला जो हमारा सबसे हायर नंबरिंग होगी हम वहीं पर तक वहाँ वहाँ तक आएंगे। तो ये हमारा हायर कायरल सेंटर है। हायर मैं नंबरिंग के बेस पे कह रहा हूँ, यानी कि ये पा, पांचवा नंबर है ना, तो मैं पांचवें नंबर वाले कह रहा हूँ, ठीक है। तो अब इस कार्बन से ये OH लेफ्ट में अटैच्ड है, तो इसके लिए हो जाएगा L glucose.
ये ग्लूकोज का स्ट्रक्चर है और ये एल वाला है, इसका nomenclature होगा एल ग्लूकोज। अब मैंने इसी का इधर मिरर इमेज बना रखा है, बस ये ओ एच राइट साइड में है तो इसके लिए हो जाएगा ये D-glucose. हाँ, अब कुछ ऐसा केस आए कि जिसमें ओ एच प्रेजेंट ही ना हो, तब हम उसका DL कैसे करेंगे। देखिए इसमें सी ओ एच ऊपर, इधर एन एच टू, इधर सी एच टू ओ एच, इधर H. C H two O H तो अपनी जगह पर है बॉटम पर, इधर एच भी लेफ्ट साइड में होता है, जैसे कि यहाँ पर देखिए, उससे हमें नहीं मतलब। अब ऊपर टॉप पर सी एच ओ होता था और यहाँ पर एन एच टू होता था, लेकिन अब इसमें अगर ना हो तो इसे हम कैसे DL करेंगे। इसका नाम है अमीनो, अमीनो एसिड होता है, ये सब अमीनो एसिड है दोनों, ये दोनों जो एग्जाम्पल है दोनों अमीनो एसिड है। तो ये सी एच ओ की जगह लिया है और ये एन एच टू जो है वो ओ एच की जगह लिया है। तो बस हमें कुछ नहीं करना है, इसको उसकी जगह पर पड़े रहने देंगे और एन एच टू को, एन एच टू जो यहाँ पर काम कर रहा था ओ एच, वो यहाँ पर काम करेगा एन एच टू। ओ एच अगर हमारा राइट में होता था तो उसके लिए हम करते थे डी, तो ओ एच का काम कौन कर रहा है यहाँ पर N H two, O H right में है तो इसके लिए भी हम नॉमंग इसका नेमिंग क्या करेंगे, डी, डी अमीनो एसिड। और वही मैंने इसका बस मिरर इमेज बना दिया, ये एन एच टू लेफ्ट साइड में है तो ये हो जाएगा एल अमीनो एसिड। ये हो गया हमारा। हाँ, अब बात आती है इसमें कि कैपिटल डी और इसमें है कैपिटल एल। आप देखेंगे यहाँ पर ये कैपिटल डी और यहाँ पर कैपिटल एल। तो इससे पहले कि आपने वीडियो में पढ़ रखा होगा स्मॉल डी और स्मॉल एल, जिसे आप यहाँ पर प्लस से भी रिप्रेजेंट करते हैं और इसे माइनस से भी रिप्रेजेंट करते हैं। इसका मतलब होता है कि ये डी वाला जो है वो डेक्स्ट्रो रोटेटरी शो कर रहा है और ये एल वाला जो है वो लीवो रोटेटरी शो कर रहा है। लेकिन इसमें डी एल जो है वो इसका मतलब ये नहीं है कि ये डेक्स्ट्रो रोटेटरी है या लेवो रोटेटरी है, इसमें इसका मतलब ये नहीं है। स्मॉल डी का मतलब डेक्स्ट्रो, स्मॉल एल का मतलब लेवो। लेकिन अगर जो हमारा कैपिटल डी है ये हमारा डेक्स्ट्रो भी हो सकता है और लीवो भी हो सकता है, और एल वाला जो है वो भी डेक्स्ट्रो हो सकता है और ये भी लीवो हो सकता है। तो इसमें दोनों में ये डी डी इस, इसका मतलब डेक्स्ट्रो, तो इसका मतलब भी डेक्स्ट्रो, ये हरगिज़ नहीं है। इसका मतलब ये, ये नेमिंग के लिए, nomenclature के लिए, और वो हमारा क्या बताता है कि प्लेन पोलराइज्ड लाइट किस डायरेक्शन में रोटेट करेगी, डेक्स्ट्रो करेगी मतलब क्लॉकवाइज या फिर लेवो करेगी यानी एंटी क्लॉकवाइज। ये लाइट को रोटेशन करने के लिए बताता है और ये हमारा इसको नेमिंग के लिए, nomenclature के लिए बताता है। तो ये थे कुछ एग्जाम्पल यहाँ पर।
तो उम्मीद है आपको D A D and L configuration यानी nomenclature समझ में आया होगा। तो आज की इस वीडियो में आपके लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए, खुदा हाफिज़। Take the screenshot.